ये साल काफी दुखदाई रहा है बॉलिवुड्स इंडस्ट्री के लिए लेकिन क्या आपको मालूम है इस साल कई इस सितारे हैं जो की लॉक्डाउन में भी काफी कुछ कर रहे थे फैंस के भीश बने रहने के लिए लेकिन फिल्म इंडस्ट्री में कई सालों तर राच करने वाली बॉलिवुड की एवर ग्रीन ब्यूटी रेखा की बात की जाए तो एवल ग्रीन ब्यूटी रेखा की बारे में कई लोगों को अगलों नहीं कि दिवाली के मौके पर भी रेखा नज़र नहीं आए लोगों के बीत क्योंकि रेखा जो है बॉलेवुड टाउन की कैसी अभिनेत्री है जो सोशल मीडिया से कोसो दूर है सोशल मीडिया से उनका कोई रिष्टा नाता नहीं है लेकिन यहां के मेगा स्टार अमिताब बच्चन के साथ अकसर ही उनका नाम जोड़ा गया है क्या है इसके पीशे का कारण आज हो आपको बताएंगे दरसल अमिताब और रेखा फिल्मी सेट पर एक दूसरे के साथ काफी जादा रोमेंटिक हुआ करते थे और इसमें कोई शक नहीं कि अमिताब और रेखा की जोड़ी आखरी बार जो फिल्म सिलसिला में नज़र आई के जहन में तमाम सवाल थे रेखा को लेकर आज हम आप सभी के बीच हमारी इस खास रिपोर्ट में लेकर आये हैं कुछ ऐसी ही तस्वीरें अमिताब और रेखा जो कभी एक दूसरे से नज़रे नहीं मिलाते कभी इन दोनों की जोड़ी एक दूसरे के बिना कभी पूरी नहीं होती थी क्योंकि ये दोनों जिस भी फिल्म में होते थे ये दोनों एक दूसरे के साथ उने दिल से रोमांटिक पोस दिया करते थे क्योंकि इनके बीच वाकई में जज़बातों का लगा अमिताब बच्चन ने जया बच्चन के साथ शादी के बाद रेखा के साथ एक्ट्रामेरितल अफ्रायल को लेकर काफी क्रिटिसिजम शेरी लेकिन ये सच है कि अमिताब बच्चन और रेखा जो एक दुष्रे के साथ फिल्म में सेट पर हुआ करते थे वो साथ बैठा करते थे एक दुष्रे के बादों में हुआ करते थे इस बारे में जानने के बच्चन ने उनसे दूरिया बना ली थी इन दोनों के बीच का रिष्टा था ही इतना कहरा इसलिए तो दोनों फिर साथ फिल्म न करते नज़र नहीं आये क्योंकि इनके अफैर की चर्चा अगनियों तक गोंजरे लगी थी अमिताब की बाहों में रेखा जब भी नज़र आती थी इनलों ये कहते थे कि ये जोड़ी जो है यूही नहीं एक दुष्रे के साथ बहुत जादा खुबसूरत लगती क्योंकि अमिताब के लिए रेखा ने प्यार का इस हाड़ तो कई बार कई मौके पर किया खुले आम ड़ापे में भी लेकिन रेखा के लिए अमिताब बच्चन का प्यार कैसा था इस बारे में अमिताब ने कभी भी खुलकर्जा ही नहीं किवा उन्होंने कहा कि रिष्टा उनका सिर्फ पोपेशनल थारेखा के साथ नेक्स्ट नाइन न्यूजरूम से त्रिप्ति की रिपोर्ट